गाइस dipole moment के ऊपर बेस्ड एक और क्वेश्चन है प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस का मतलब आपकी एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन है। चलो इसको भी अटेम्प्ट करते हैं। हमसे क्या करा क्वेश्चन में? An electric dipole consist of two opposite charges. ज़ाहिर सी बात है electric dipole है तो दो अपोजिट चार्जेस तो होंगे ही होंगे। हमसे कह रहा है जिनके मैग्नीट्यूड जो है वो ये है, ठीक है। अगर मेरे पास एक ये चार्ज है, दूसरा यहाँ पर रखा होगा, अगर इसका मैग्नीट्यूड मैं टू इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स ले लेता हूँ तो दूसरे का भी मुझे टू इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स लेना ही पड़ेगा। अब चूंकि ये dipole है तो एक आपके पास पॉजिटिव होगा और दूसरा आपके पास निगेटिव होगा, ये electric dipole बन गया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि each are separated by a distance of three centimetre, मतलब ये है कि दोनों चार्जेस के बीच का जो सेपरेशन है वो कितना है, तीन सेंटीमीटर का। कितने का सेपरेशन है, तीन सेंटीमीटर का। हमसे कह रहा है it is placed in an electric field. अब ये जो है आपके पास dipole एक electric field में रखा हुआ है जिसकी वैल्यू कितनी है, ये है। तो यहाँ पर लिखेंगे सॉल्यूशन, आपको क्या दिया हुआ है वो देख लेंगे। गिवन that में लिख देंगे कि आपको जो दिया हुआ है वो electric field दिया हुआ है जिसकी वैल्यू कितनी है, टू इंटू टेन की पावर फाइव न्यूटन पर कूलाम, ठीक है। हमसे कह रहा है determine the maximum torque on the dipole, मतलब torque पूछ रहा है वो भी मैक्सिमम कितना होगा। अब आपको पता है टाउ मैक्स होता कितना है, tau max is equal to होता है PE. Tau max is equal to कितना होता है, पीई, ये आपको पता है। पूरा फॉर्मूला होता है PE sine theta, torque on a electric dipole. चूंकि यहाँ पर मैक्सिमम की बात कर रहा तो मैक्सिमम में साइन थीटा की वैल्यू जो होती है वो वन होती है, theta is equal to ninety degree पर, जिसकी वजह से tau max is equal to आ जाता है पीई। अब आपके पास टाउ मैक्स पीई है, पी क्या होता है, dipole moment. इसको कैसे निकालते हैं, पी इज इक्वल टू होता है क्यू इंटू टू ए, और ये electric field ऐसे ही रहेगा। अब क्यू आपके पास कितना, मैग्नीट्यूड लिखो चार्ज का, टू इंटू टेन की पावर माइनस का सिक्स। टू ए का मतलब है दोनों चार्जेस के बीच का सेपरेशन जो कि आपको थ्री सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो थ्री सेंटीमीटर को हाथों हाथ मीटर में कन्वर्ट कर देंगे, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू। ये मैंने टू ए की वैल्यू को पुट कर दिया। इसके बाद मैं electric field की वैल्यू को पुट करूंगा, टू इंटू टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर फाइव, ये दिया हुआ था। बस इसको सॉल्व कर लो और आपके पास टाउ मैक्स निकल करके आ जाएगा। टू थ्री ज़ा सिक्स और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व तो ये होगा टेन की पावर माइनस का सिक्स, टेन की पावर माइनस का टू, तो टेन की पावर माइनस का हो जाएगा एट, और यहाँ पर टेन की पावर प्लस का फाइव है तो टेन की पावर माइनस का थ्री बचेगा, इंटू टेन की पावर माइनस का थ्री। इसको सही करके लिखेंगे, ये हो जाएगा वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस का टू।
अब ये टाउ है तो टाउ का यूनिट होता है न्यूटन मीटर में। तो आपसे यही पूछा था कि मैक्सिमम torque बता दो, तो मैक्सिमम torque की वैल्यू आपके पास आ चुकी है। होप सो समझ में आ गया होगा, कोई इतना टफ न्यूमेरिकल नहीं था कि आपकी समझ में नहीं आए, ईजी था। अगर आप लोग इस क्वेश्चन में डाउटफुल थे और समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन अब इस वीडियो को देख करके आपका डाउट क्लियर हो गया, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दें। Thank you so much guys, आप सभी का सपोर्ट कीजिएगा दबा करके।